हम न आक्षेप लगाते हैं और न ये कहते हैं कि चुनाव आयोग इतने दिनों में निर्णय देगा, इतने दिनों में नहीं देगा। ये घृणात्मक है, भर्त्सना योग्य है। और आज चुनाव आयोग ने इस प्रकार की चीज़ के लिए सब लोगों को चेतावनी दी है कि चुनाव जो पार्टी के अंदर चुनाव हुआ है, जो पार्टी का इलेक्शन हुआ है, उसको चुनाव आयोग के समक्ष सिंबल वाली अधिकार क्षेत्र या प्रोसीडिंग में चुनौती नहीं दे सकते। और इतने वर्षों से, लगभग 20 वर्ष से ज़्यादा चुनाव में भाग लेने के बाद आज ये आरोप प्रत्यारोप लगाना चुनाव आयोग में कि ये चुनाव ही गलत है, न तो ये अनुमति है इस चीज़ की कानून में उच्चतम न्यायालय की, और न वो अपने कॉन्डक्ट से, अपने व्यवहार से कर सकते हैं। जरूर दोस्तों, अभी ये सुनवाई ख़त्म हुई। हम में से कुछ लोग लेट पहुंचे क्योंकि खरगे जी की किताब का विमोचन था। पहली बात जो हमने बताई कि अजीत पवार फैक्शन या ग्रुप के लोगों ने औपचारिक रूप से इंटरव्यू दिए हैं, जिसकी प्रतिलिपि हमारे पास है, जो हमने चुनाव आयोग को दी, जिसमें वो बार बार कह रहे हैं कि इतने दिन लगेंगे और हमारे पक्ष को सुनवाई करने में, इतने दिन लगेंगे और उनके पक्ष को ख़त्म करने में, और इतने दिनों में निर्णय आ जाएगा। इस प्रकार का पूर्वानुमान हमने चुनाव आयोग से कहा घृणात्मक है, भर्त्सना योग्य है, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। चुनाव आयोग ने दोनों पक्षों को ये कहा है कि इस प्रकार का प्रिजम्पचुअसनेस नहीं हो सकती। उन्होंने ये भी प्रत्यारोप लगाया दूसरी तरफ ने कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। हमने स्पष्ट कर दिया कि पवार साहब के साथ हम हमेशा आपको सिर्फ दलील का संक्षेप में विवरण करते हैं, क्या दलीलें थी 1 2 3 उसका विवरण करते हैं। हम न आक्षेप लगाते हैं और न ये कहते हैं कि चुनाव आयोग इतने दिनों में निर्णय देगा, इतने दिनों में नहीं देगा। ये घृणात्मक है, भर्त्सना योग्य है। और आज चुनाव आयोग ने इस प्रकार की चीज़ के लिए सब लोगों को चेतावनी दी है। दूसरा, मेरे मित्र मिस्टर कामत ने दलील की कि कई उच्चतम न्यायालयों के निर्णयों के आधार पर उन्होंने निर्णय साइट किए, जिसके अंतर्गत हमारा कहना है कि चुनाव जो पार्टी के अंदर चुनाव हुआ है, जो पार्टी का इलेक्शन हुआ है, उसको चुनाव आयोग के समक्ष सिंबल वाली अधिकार क्षेत्र या प्रोसीडिंग में चुनौती नहीं दे सकते।
सिंबल प्रोसीडिंग्स में आप इन चीज़ों पे चुनौती नहीं कर सकते कि चुनाव उस पार्टी का सही है या गलत है। ये दलील थी हमारे पक्ष से। तीसरी दलील थी हमारी कि जितने भी चुनाव हुए हैं, जिसकी शुरुआत पिछली हियरिंग पे हुई थी, इस एनसीपी पार्टी में जिसके सर्वोच्च पदाधिकारी श्री शरद पवार जी हैं, उन सब चुनावों में इन्हीं लोगों ने, श्री अजीत पवार ने, श्री प्रफुल्ल पटेल ने, जितने भी ये लोग हैं, इन्होंने पूरी तरह से हिस्सा लिया, कभी कोई विरोध नहीं किया, कभी कोई ऑब्जेक्शन रेज नहीं किया और इतने वर्षों से, लगभग 20 वर्ष से ज़्यादा चुनाव में भाग लेने के बाद आज ये आरोप प्रत्यारोप लगाना चुनाव आयोग में कि ये चुनाव ही गलत है, न तो ये अनुमति है इस चीज़ की कानून में उच्चतम न्यायालय की, और न वो अपने कॉन्डक्ट से, अपने व्यवहार से कर सकते हैं। और तीसरा, हमको ये भी हमने बताया कि जो संविधान है एनसीपी का, और जो संविधान में जितने भी प्रारूप हैं, जितने भी प्रावधान हैं, किस प्रकार से सभी चुनाव उन संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार हुए हैं, उनके उल्लंघन में नहीं हुए। और अंतिम पक्ष जो रखा हमारी तरफ से, ये दलीलों का मैं समक्ष आपके सामने रख रहा हूँ। जो आखिरी रखा वो ये था कि टेस्ट क्या होना चाहिए, इस चीज़ को निर्णय करने के लिए कानूनी टेस्ट क्या होना चाहिए। कानूनी टेस्ट कभी भी सिर्फ विधायिका में इनके नंबर ज़्यादा हैं, मेरे नंबर कम हैं, ये नहीं चलता है। हमने दिखाया कि विधायिका में भी हमारे नंबर ज़्यादा हैं अगर आप सभी विधायिका लें, महाराष्ट्र की असेंबली, लोकसभा, राज्यसभा इत्यादि इत्यादि। लेकिन दूसरा, सिर्फ विधायिका का टेस्ट ही नहीं है कानून में। उच्चतम न्यायालय ने ये कहा है बार बार कि विधायिका का टेस्ट नहीं है, टेस्ट उतना ही आवश्यक है जो संगठन का टेस्ट होता है, जो संगठन की संख्या का टेस्ट होता है। तो ये 4-5 मुद्दों में हमने रखी है दलील। 4 तारीख को कामत जी समाप्त करेंगे और मैं अपनी बाकी जो बची हुई दलील है उसको रखूँगा। उसके बाद चुनाव आयोग दूसरी तरफ को सुनेगा।